हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल delightfulstudy पर। तो डियर स्टूडेंट्स, कल हम कक्षा 8 का जो सामाजिक का आपका पेपर होने वाला है उसका मॉडल पेपर का पार्ट 1 हम कल सोल्व कर चुके हैं। आज हम करेंगे उसका पार्ट 2, यानी कि क्वेश्चन नंबर 13 से लेकर क्वेश्चन नंबर 21 तक। क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 12 तक हम सोल्व कर चुके हैं। इसके बाद देखिए चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 13 पर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 13 है, बायोगैस संयंत्र का चित्र बनाकर नामांकन कीजिए। यानी कि हमें चित्र बनाना है और उसमें कौन-कौन से उपकरण लगेंगे या सामग्री लगेगी उनका नाम लिखना है। तो यहाँ पर देखो इस तरीके से आपको ये चित्र बनाना है। देखो यहाँ पर दो सीधी लाइनें खींच देंगे इस तरीके से खींची, उसके बाद हम इस तरीके से ये इसको मिला देंगे और फिर ये थोड़ी सी तिरछी कर करके इनको इस तरीके से मिला देंगे। क्लियर। ये मिलाने के बाद ये देखो ये जो ऊपर का है ये हमारा गैस टैंक है, इसमें बीच में लिख देंगे हम गैस टैंक। इसके बाद इस तरीके से यहाँ पर एक ये डब्बा बनाएंगे और इसको इस तरीके से दो लाइनों से मिला देंगे। इधर भी इसी तरीके का डब्बा बनाएंगे, इसको दो लाइनों से मिला देंगे। तो यहाँ पर देखो ये हमारा करदम है और इसमें देखो ये वाली जो जगह है इसमें मर्दा आएगी, मर्दा यानी मिट्टी, और यहाँ पर देखो खाद आएगा और ये बाहर इसका उर्वरक निकलेगा। तो ये हमारा क्या हो गया, बायोगैस संयंत्र। इसके बाद देखो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 14, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार से आप क्या समझते हैं। ये देखो 3 नंबर का क्वेश्चन है अभी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार से तात्पर्य उस अधिकार से है जिसमें किसी भी व्यक्ति को मत देने का अधिकार है। मत देने का अधिकार के मतलब हुआ वोट देने का अधिकार, यानी कि कोई भी व्यक्ति वोट कर सकता है, अर्थात चाहे कोई भी व्यक्ति, चाहे वह किसी भी धर्म, जाति, रंग, नस्ल आदि का हो, उसे मतदान करने का समान अधिकार प्राप्त हो। यह हमारा क्या था, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, यानी कि वोट देने का, यानी कि सभी को वोट देने का अधिकार प्राप्त हो। इसके बाद है न्यायपालिका की क्या भूमिका है। तो यहाँ पर देखो न्यायपालिका की क्या क्या भूमिका है, यह हम लिखेंगे। राज्य का अंग होने के नाते न्यायपालिका भारतीय लोकतंत्र की व्यवस्था बनाए रखने में अहम भूमिका निभाती है। न्यायपालिका विवादों का निपटारा, न्यायिक समीक्षा, कानून की रक्षा आदि कार्य करती है। इतना लिख देंगे, उसमें आपको नंबर मिल जाएगा। इसके बाद अगला है यहाँ पर, यहाँ पर देखो आपका मानचित्र आने वाला है जिसमें तीन चीज़ें या तीन स्थान आपको भरने को मिलेंगे। राजस्थान के मानचित्र में निम्न सूती वस्त्र के उद्योगों के स्थलों को दर्शाइए। तो यहाँ पर देखो हमारा एक है भीलवाड़ा, एक है जयपुर और एक है ब्यावर। तो इसमें देखो मैं आपको बताता हूँ, ये हमारा राजस्थान का नक्शा है। तो यहाँ पर देखो इस जगह पर तो आएगा जयपुर, क्लियर। इसके बाद इस जगह पर आएगा भीलवाड़ा, ये जस्ट चित्तौड़गढ़ के पास में भीलवाड़ा आएगा। और इन दोनों के बीच में हमारा क्या आ जाएगा, ब्यावर। ये अजमेर में है तो ये ये हमारा जिला नहीं है, ये किसमें अजमेर में है, तो यहाँ हम ब्यावर लिख देंगे। तो इस तरीके से। और इसके अलावा भी और जो भी आपके इम्पोर्टेंट्स मानचित्र होंगे वो मैं आपको अलग से बता दूंगा कि कौन-कौन से आ सकते हैं। इसके बाद अगला है साइबर सुरक्षा के उपाय बताइए। सा-, साइबर सुरक्षा का मतलब क्या हुआ कि जैसे हमारा इंटरनेट से हम कुछ चीज़ें उपयोग करते हैं तो उनको कोई गलत इस्तेमाल कर ले या हमारे बैंक अकाउंट से कोई पैसे उड़ा लेता है, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो साइबर सुरक्षा में आती हैं। यहाँ पर देखो उसकी सुरक्षा के कोई उपाय हमें बताना है तो हम पहला लिख देंगे ऐसा पासवर्ड रखें जिसका अनुमान लगाना कठिन हो। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे हम मोबाइल में या कहीं पर भी अकाउंट में इनमें पासवर्ड लगाते हैं तो वहाँ पर ऐसा पासवर्ड आपको लगाना चाहिए जिसका कोई आसानी से अनुमान नहीं लगा सके। जैसे आपने लिख दिया एक से एक से लेकर आठ तक का नंबर लिख दिया, तो ये नॉर्मल है, इसको कोई भी अनुमान लगा सकता है, तो इस तरह का पासवर्ड नहीं लगाना चाहिए। इसके बाद है, सभी अकाउंटों के लिए एक जैसे पासवर्ड का उपयोग न करें। यानी कि आपके बहुत से खाते हैं, अलग-अलग बैंकों में खाते हैं, तो उनकी जो नेट बैंकिंग या कुछ भी फ़ोन पे या पेटीएम अगर आप यूज कर रहे हो तो सभी के लिए एक ही पासवर्ड आप यूज ना करें, सबके लिए अलग-अलग पासवर्ड यूज करना चाहिए। इसके बाद है पासवर्ड को जहाँ तहाँ लिख कर न रखें। जहाँ तहाँ लिख कर का क्या मतलब हुआ, जैसे आप कहीं भी लिख दो, कॉपी में लिख देते हैं या लिख कहीं पर पे कागज़ में लिख कर आप पर्स में रख लेते हो या मोबाइल में सेव कर लेते हो, तो इस तरह का आप ना करें। तो ये हो गया आपका साइबर सुरक्षा के तीन उपाय। इसके बाद आएगा आपका खंड स। इसमें देखो चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चार चार नंबर के, यानी कि सोलह नंबर के टोटल क्वेश्चन। तो यहाँ पर एक गांधी जी ने नमक कानून तोड़ने का फैसला क्यों लिया? तो यहाँ पर देखो इसमें आ जाएगा गांधी जी ने नमक कानून तोड़ने का फैसला इसलिए लिया क्योंकि उनके विचार में नमक पर टैक्स वसूलना पाप है, क्योंकि यह हमारे भोजन का बुनियादी हिस्सा होता है। इसे अमीर और समान, अमीर और गरीब, यहाँ आएगा अमीर और गरीब समान मात्रा में प्रयोग करते हैं। तो इस तरीके से गांधी जी ने नमक कानून तोड़ने का फैसला लिया। इसके बाद देखो इसमें अथवा में भी है, इसको आप देख लेना एक बार। इसके बाद अपना अगला क्वेश्चन है, विश्व में की जाने वाली कृषि को किन आ, किन किन आधार पर निर्वाह कृषि और वाणिज्य गैर और वाणिज्यिक कृषि में वर्गीकृत किया गया है? तो इसको आप देख लेना गाइड में से। इसके बाद है अथवा में भारत के किसी कृषि फार्म की गतिविधियों का वर्णन करो। तो यहाँ पर देखो इसका आंसर हम लिखेंगे। यहाँ पर देखो भारत में एक फार्म, तो इसमें उदाहरण हम लिख देंगे उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में एक गांव है अलीदा आदिलाबाद। यहाँ के एक किसान मुन्ना लाल के पास 1.5 हेक्टेयर भूमि है। वह गांव में रहता है। वह उच्च उत्पादकता वाले बीज, खाद आदि खरीदकर फसल उगाता है। वह साल में दो फसलें उगाता है। किराए पर ट्रैक्टर, मशीन आदि लाता है। वह गेहूं, चावल और दाल उत्पन्न करता है। वह कृषि में अपने मित्रों तथा सरकारी अधिकारियों की मदद लेता है।
वह सिंचाई भी नलकूप किराए पर लेकर करता है। मुन्ना लाल भैंस और कुछ मुर्गियां रखता है। वह दूध सहकारी भंडार में बेचता है। परिवार के सभी सदस्य कृषि में उसकी मदद करते हैं। वह अपना उत्पाद समीप की मंडी में बेचता है। इस तरीके से भारत में एक कृषि फार्म पर आप उदाहरण लिख सकते हो। इसके बाद है आपका भारतीय संविधान में उल्लेखित मौलिक अधिकारों में से कोई दो मौलिक अधिकारों के बारे में विस्तार से लिखे। विस्तार से मतलब उनका अच्छे से आपको वर्णन करना है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे भारतीय संविधान में उल्लेखित मौलिक अधिकार दो ही पूछे हैं तो हम दो ही दो के बारे में लिखेंगे। तो यहाँ पर पहला आ जाएगा हमारा समानता का अधिकार। अब इसका मतलब क्या हुआ ये भी हम बताएंगे इसमें, तभी हमें चार नंबर मिलेंगे। देखो, समानता के अधिकार से आशय है कि कानून की नज़र में सभी लोग समान हैं, अर्थात सभी लोगों का देश का कानून बराबर सुरक्षा प्रदान करेगा। इस अधिकार में यह भी कहा गया है कि धर्म, जाति या लिंग के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता। सार्वजनिक स्थानों पर सभी को बराबर पहुंच का अधिकार होगा। रोजगार के मामले में राज्य किसी के साथ भेदभाव नहीं कर सकता। यद्यपि इसके कुछ अपवाद भी हैं। छुआछूत की प्रथा का उन्मूलन कर दिया गया है तथा राज्य कोई भेदभावजनक पदवियां प्रदान नहीं करेगा। इसके बाद एक और है हमारा स्वतंत्रता का अधिकार। इस अधिकार के अंतर्गत अभिव्यक्ति और भाषण की स्वतंत्रता, सभा या संगठन बनाने की स्वतंत्रता, देश के किसी भी भाग में आने जाने और रहने की तथा कोई भी व्यवसाय, पेशा या कारोबार करने का अधिकार शामिल है। तो इस तरीके से आप दो अधिकार लिख सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में संपन्न हुआ? मत्स्य संघ में कौन सी रियासतें शामिल थी? यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन तो छोटा सा पूछा गया है तो आंसर भी इसका छोटा सा ही आने वाला है, लेकिन चार नंबर में दिया है इन्होंने। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, देखो राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में संपन्न हुआ। कितने चरणों में? सात चरणों में संपन्न हुआ था। ये देखो अब सदर में भी क्वेश्चन आ सकता है कि राजस्थान का जो एकीकरण है वो कितने चरणों में संपन्न हुआ, तो सात चरणों में संपन्न हुआ। इसके बाद इसने पूछा था मत्स्य संघ में कौन कौन सी रियासतें हैं, तो देखो मत्स्य संघ में अलवर, धौलपुर, भरतपुर, करौली रियासतों को मिलाकर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया। अलवर को इसकी राजधानी बनाया गया था। तो इस तरीके से इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। अब देखो चार नंबर में है, तो यहाँ पर देखो जो सात चरण थे ना, उनका भी आप लिख सकते हो कि प्रथम चरण में कौन सी रियासत आई, द्वितीय में कौन सी आई। इसके बाद इसमें अथवा वाला क्वेश्चन एक, इसको भी मैं बता देता हूँ कि चतुर्थ चरण में वृद्ध राजस्थान में सम्मिलित रियासतों के नाम बताइए। तो यहाँ पर देखो इसमें कौन कौन सी रियासत थी। संयुक्त राजस्थान में जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर का विलय हुआ तथा वृद्ध राजस्थान का निर्माण हुआ। तो इस तरीके से ये हमारे टोटल 21 क्वेश्चन सोल्व हो चुके हैं। तो डियर स्टूडेंट, और इसकी जो pdf है मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा या कमेंट बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। और इस बार खुशी की बात है कि इसमें जो pdf file है उसमें पासवर्ड नहीं रहेगा, यानी कि विदाउट पासवर्ड के रहेगी, जिससे आप आसानी से इसको देख सकते हो। और इसके बाद हम जो भी इसके अन्य इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसका भी आपको एक अलग से वीडियो दे देंगे, तो ताकि आप उससे अच्छे से तैयारी कर सकते हो। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना।